राजेश जी एक मिनट, ये दिल्ली की आम जनता के बीच में से भी सवाल उठ रहा है, एक मिनट सुन लीजिए। आप Politics को एक सेकंड के लिए साइड पे रख के बस मुझे बता दीजिए कि केजरीवाल जी को, आम आदमी पार्टी को क्या पार्टी के बिखरने का इस तरह का कोई डर है कि अगर केजरीवाल जी मुख्यमंत्री नहीं रहते हैं तो पार्टी बिखर जाएगी, पार्टी में दो फूट हो जाएगी, लोग मानेंगे नहीं, ऐसी कोई चिंता है क्या आपको, इसीलिए वो इस्तीफा नहीं दे रहे हैं?
हाँ जी देखिए, ऐसी बात अगर होती, पहली बात तो देखो मैं ना कभी बहुत चिल्ला के कोई डिबेट करता नहीं, रोज ही तीन चार करता हूँ। अब सिरसा साहब कभी कभी करते हैं, इसलिए ज्यादा आवेग में आ जाते हैं।
ठीक है,
मैं उनको कह रहा हूँ आराम से करो, तरीके से बात को रखो, आप अपनी रखो, हंसी मजाक ठिठोले, अपनी मम्मी की कसम, ये बातें नहीं बोलनी चाहिए।
अच्छा सॉरी भाई, सॉरी, मेरा कोई इंटरेस्ट है इसको बुरा बोलना
आप मेरे से बड़े हैं उम्र में, आप मेरे से आप मेरे से बड़े हैं, आप देखो
ठीक है, आप सवाल का जवाब देना, वक्त कम है तो थोड़ा टॉपिक पे रहते हैं। हाँ
अच्छा सॉरी भाई,
पर्सनल चीज। हाँ, मैं मेरा यही कहना है, देखिए मेरा ये कहना है पार्टी कभी ऐसे नहीं टूट रही, पार्टी बहुत मजबूत है। और यकीन मानिएगा जो भी कुछ भी होता ना, विपक्ष को भी एक करा है मोदी जी के इस एक्शन ने, ये कोई अच्छा एक्शन नहीं है। आप मेरे साथ पार्क में सुबह चल के देखेंगे, जो भाजपा के हमारे बहुत तगड़े साथी हैं वो भी ये कह रहे हैं कि ये बहुत ही गलत टाइम पे लिया हुआ, बहुत ही गलत निर्णय है। आपने विपक्ष को उल्टा एक कर दिया, आप पार्टी टूटने की कह रहे हो, मैं गारंटी देता हूं इससे तो जितना विपक्ष है सारा एक हो गया, सारा एक हो गया।
पर मोदी जी ने कब अरेस्ट किया उनको? राजेश जी कोर्ट ने अरेस्ट कराया है, कोर्ट ने अरेस्ट कराया, मोदी जी ने कैसे किया? ये गलत कह रहे हैं ना आप फिर यहाँ पे।
करा तो उन्होंने ही है, नहीं नहीं नहीं
नहीं पर
नहीं राजेश जी,
नहीं नहीं, नहीं करा करा देखो आप भी जानते हो कैसे चलती है, आपको पता है।
आप आप बताइए ना कैसे गलत है? आप ये गलत बात कह रहे हैं ना, कोर्ट ने अरेस्ट कराया, कोर्ट ने कहा जमानत आप तो नहीं नहीं ऐसे नहीं होता, कोर्टों पे मत आप इल्जाम लगाओ
ईडी, सिरसा साहब, आ, सिरसा
नहीं नहीं देखिए राजेश जी,
राजेश
साहब, ईडी सीबीआई
राजेश
जी, कोर्टों पे मत
इनकम टैक्स
जी अगर आपके
इल्जाम लगाओ, कोर्ट
कोर्ट में
अगर आपके कोर्ट के तर्क ठहरेंगे तो जाहिर सी बात है जमानत भी मिलेगी, वो बाइज्जत बरी भी होंगे।
इंडिपेंडेंट होती है। आप देखो ईडी तक बोलते थे, मान लेते थे।
लेकिन केजरीवाल साहब जो खुद नैतिकता की बात करते थे, खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके लोगों की सीधे सीधे गिरफ्तारी मांगते थे, इस्तीफे मांगते थे, आज जब वो कट्टर ईमानदार शख्स अपना नंबर आने पर नैतिकता के आधार पर, जहां सोरेन साहब ने भी तो इस्तीफा दिया, वो नहीं देता है, तो एक सवालिया निशान खड़ा हो जाता है कि भाई क्यों नहीं? विधायक तो आप ही के रहेंगे, दिल्ली में सरकार भी आप ही की रहेगी, सब कुछ आप ही कराएगा। और अगर आपको सिंपैथी की बात है, जैसा कि आप कह रहे हैं कि इस एक्शन से बीजेपी वालों में भी सिंपैथी आ गई है केजरीवाल जी के, वो सिंपैथी तो और बढ़ जाएगी कि देखो कितना महान नेता है।
नहीं, लेकिन ऐसे ऐसे तो ऐसे तो कोई सरकार नहीं चल पाएगी। देखिए मैं फिर आपसे कह रहा हूं, सवाल सिर्फ अरविंद केजरीवाल या उनकी सरकार का नहीं है, इसमें सवाल जनता का है।
हम्म हम्म।
जनता का भरोसा अरविंद केजरीवाल पे इतना ज्यादा है। आप जनता में अब आइए तो सही, मैं आपको आपको बुला रहा हूं, मैं कैमरा लेके आइए, सिरसा साहब को साथ लाइए, आप पब्लिक से पूछिए। पब्लिक एक तरफा एक बात कह रही कि ये गलत हुआ है और बिल्कुल इस्तीफा नहीं देना चाहिए। आप बताइए इस्तीफा देने का क्या लॉजिक है? ये तो इस तरीके से हिंदुस्तान की कोई सरकार नहीं चलने देंगे। इन्होंने पहले सरकारें तोड़ी, अब इनसे दिल्ली में नहीं टूटे।
अभी राजेश जी देखो, ये बातें तो अभी चुनाव सामने हैं, चुनाव में दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, ये बातें तो अरविंद केजरीवाल जी पहले भी बहुत कहते रहे हैं।
इन्होंने विधायक खरीदे, ये उनसे नहीं हुआ, अब कुछ नहीं हुआ। अभी हिमाचल में कराए, अभी हिमाचल में कराए इन्होंने।
देखिए राजेश जी कोई बात नहीं, नहीं नहीं सुनिए, नहीं सुनिए, आप आप दिल्ली के अंदर अभी चुनाव है,
सिरसा जी मुझे कुछ कारण गिनवा दीजिए जिसकी वजह से, एक एक मिनट, दिल्ली की जनता को भी, दिल्ली की जनता को भी कुछ कारण गिनवा दीजिए जिसकी वजह से आप कह रहे हैं कि भाई सरकार जेल से नहीं चलनी चाहिए।
नहीं, मैं तो कह ही नहीं रहा, मैं तो कह रहा हूं संविधान में ऐसा प्रावधान नहीं है, मेरे को अधिकार ही नहीं है बात कहने का नहीं चलनी चाहिए, ना ही मुझे ये कहने का अधिकार है चलनी चाहिए।
हम्म हम्म।
मैं तो सिंपल एक बात कहता हूं कि जेल के अंदर जेल काय के लिए, क्रिमिनल लोगों के लिए, जेल काय के लिए, क्रिमिनल लोगों के सुधार के लिए, और शासन काय के लिए, विधानसभा काय के लिए, चुने हुए लोगों के लिए। अब आप बताइए, कल को क्रिमिनल कहेंगे जी हम तो जाके जी विधानसभा में बैठना चाहते हैं जी, ना जी ना, हम तो विधानसभा में बैठेंगे जी, क्या मैं नहीं बैठ सकता जी, मैं नागरिक नहीं हूं जी, मैं भी विधानसभा में बैठूंगा जाके।
देखिए, जब तक केस चल रहा है, जब तक केस चल रहा है वो आरोपी तो साबित नहीं हो जाते ना सर, आरोपी तो साबित नहीं हो जाते ना।
ऐसा नहीं होता, जेल क्रिमिनल के लिए है जी। हमने नहीं कहा वो आरोपी है, ना ना बिल्कुल नहीं कहा, बिल्कुल नहीं आरोपी, मैं तो नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं ये कोर्ट तय करेगी, हम नहीं, लेकिन ऐसा पर...
आप विश्व, हाँ, तो वही मैं कह रही हूं ना कि तब तक अगर वो सरकार चला रहे हैं तो दिक्कत क्या है? हम्म, कहां लिखा है ये तो लिख,
प्रधान जी इसका जवाब भी देता हूं, आपके हर सवाल का जवाब दे सकता हूं। आरोपी आरोपी नहीं होने का, हाँ आरोपी नहीं होने का मतलब ये नहीं होता अगर आरोपी नहीं है तो फिर तो तिहाड़ जेल खाली हो जाएगी, सिर्फ सजा वास्तुओं के लिए होगा। नहीं, जब तक आप पे आरोप नहीं भी साबित होंगे, जो लोग जेल में तिहाड़ में रहते हैं इसीलिए रहते हैं कि आपके सामने जब कोर्ट के सामने कागज आते हो, कहता है जी इतना है, इस पे इतना केस में दम है कि प्राइमा फेसाई लग रहा है कि इसने गलत किया, इस पर सजा होगी, इसलिए जेल में रख लो। ये गलत नहीं है। अरविंद केजरीवाल जी के साथी जेल में तो हैं, बेल रिजेक्ट होगी सुप्रीम कोर्ट तक, क्यों हो रही? क्योंकि उन्होंने कहा इतने प्रूफ हैं, इनको सजा तो होगी। सो मेरा कहना है जेल क्रिमिनल लोगों के लिए है, वहां पे क्राइम क्रिमिनल लोगों का है, उनका सुधार के लिए जेल है।
नहीं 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 नहीं
विधानसभा एमएलए के लिए, राजेश जैसे भाइयों के लिए है, ये वहां बैठ के अपने काम करते हैं।
नहीं नहीं, आप भी जानते हैं सिरसा साहब, देखिए देखिए, आप भी जानते हैं, आप भी जानते हैं कि कितने सारे सांसदों पर वो विश्वास मत में भी शामिल होते हैं, है ना, स्पेशली आते भी हैं परमिशन लेके, ऐसा नहीं है, picture is not all that rosy.
इसलिए इन दोनों चीजों को मैं नहीं कह रहा, संविधान में जो चीजें नहीं लिखी।
मैं ये कह रही हूं कि जब उपराज्यपाल के पास ये शक्ति होती है, उपराज्यपाल के पास ये शक्ति भी होती है कि वो किसी भी बिल्डिंग को, किसी भी चीज को वो एक जेल में तब्दील कर सकते हैं, अगर वो चाहें तो आदेश आदेश पारित कर सकते हैं, कोई भी बिल्डिंग उस वक्त की जेल बन जाएगी।
तो वो तो अरविंद केजरीवाल जी भी होंगे शामिल, वोटिंग में भी शामिल होंगे। संजय सिंह जी ने ओथ लेनी थी,
अगर आप इनकी मदद ही करना चाहते हैं कि भाई ठीक है आप सरकार चलाओ, दिल्ली की जनता और अदालत अपना फैसला करेगी, तो उपराज्यपाल वो भी कर सकते हैं।
चलो बिना जी, हाँ
और उपराज्यपाल अगर विफल हो जाएं सरकार चलाने में तो वो संविधान की शक्तियों का प्रयोग करके राष्ट्रपति शासन भी लगा सकते हैं, तो उतना मौका तो दीजिए।
जी ठीक नहीं, देखिए ये अच्छी बात आपने कही है, पर मैं आपसे जरूर एक विनती करना चाहता हूं। पचहत्तर साल में कितने मुख्यमंत्री अंदर गए, जयललिता जी से लेके लालू प्रसाद यादव जी से लेके अभी हेमंत जी का आपने देख ही लिया है, सोरेन जी से लेके अनेकों नाम हैं। कभी आपने सुना है ऐसा कि अभी तक पचहत्तर साल में ये जो देवता रूपी अरविंद केजरीवाल जी आए हैं, जो करप्शन खत्म करने आए थे और खुद ही उसमें लिपट के रह गए, वो वो, वो एक मैं अब कहना नहीं चाहता, फिर ये राजेश जी नाराज हो जाते हैं मेरे से, गए तो थे कोठे पे, कोठे बंद कराने, घुंघरों की आवाज सुनकर वही नाचने लगे।
नहीं नहीं नहीं, देखिए देखिए देखिए, नहीं नहीं, ऐसे ऐसी बातें नहीं करते ना,
अब ये जो लोग करप्शन का दार बंद कराने आए थे, वो
फिर देख लो, अब ये नाराज होने वाली बातें नहीं है।
नहीं नहीं, ये इस तरह की
आप बताओ,
करप्शन कराने खत्म कर नहीं,
बातें नहीं।
आप बताओ, आप ये अच्छी बात है।
देखिए मेरा पर्पस
नहीं नहीं, मैंने खुद टोक
सुनो सिरसा
ये ये
दिया ना
साहब,
गजल है भाई, इसको पर्सनली मत लो, ये गजल है,
राजेश जी।
सिरसा साहब मेरी बात सुनो,
मेरा नहीं कहना ये।
ठीक है, तो मैं खुद ही कह रहा हूं। अच्छा, दूसरी बात, ये स्वाभाविक नहीं है, ये संभव नहीं है, ये आप इसको डिबेट पे मत लाएं। सिंपल तो आज इतनी बात है, अरविंद केजरीवाल जी की नैतिकता बची है या नहीं बची, कोर्ट क्या तो फैसला करेंगे। मैं आज आपके टीवी चैनल पर कह देता हूं, कोर्ट ही अरविंद केजरीवाल जी को हटा देगी, ऐसा संभावना नहीं।
ठीक है राजेश जी, नैतिकता बची है कि नहीं बची? कोर्ट का फैसला तो बाद में आएगा, नैतिकता पर फैसला अभी हो जाएगा कि ठीक है, ठीक है राजेश जी,
लेकिन नैतिकता बची है या नहीं बची, नैतिकता है कि नहीं, सवाल नैतिकता का है। सवाल यह है कि नैतिकता है कि नहीं किसी के अंदर।
केजरीवाल में नैतिकता बची है केजरीवाल जी में या नहीं?
देखिए सिरसा साहब, सिरसा साहब, जब मैंने आपसे जब मैंने आपसे डिबेट शुरू करी थी, मैं चाहता तो आपको पहली लाइन में गुरुद्वारे के चंदे के लिए छेड़ देता, मैंने नहीं छेड़ा, नहीं छेड़ा, है ना।
जी जनाब,
अब आप देखो, मैं बड़ी डिबेट करता हूं बहुत तरीके से, इज्जत के साथ, मुझे सारी चीजें
जी बोलो ना, तो मैं कोर्ट में गया ना। अब रमेश राजेश जी आपने बड़ी अच्छी बात कही,
नहीं नहीं, एक सेकंड, एक
अच्छी नहीं लगती।
देखो मेरे पे इल्जाम लगाए गए कि
सेकंड, एक सेकंड, हम हम डेविएट
नहीं, आपको तो
मेरे दौरान गुरुद्वारा कमेटी
नहीं होते एक टॉपिक से, मैं आप दोनों
आप आप पे आरोप
बिल बने,
से रिक्वेस्ट कर रही हूं,
लगाया, गुरुद्वारे के अंदर आरोप,
मैं, मैं कोर्ट में गया, मेरे को कोर्ट ने क्लीन चिट दी।
वक्त की कमी है, वक्त
गुरुद्वारे के लोगों ने लगाया, लगे
देखो राजेश जी अच्छी बात है, मैंने
की कमी है,
ना आरोप, लगे ना आरोप, तो आपने इस्तीफा थोड़ी दिया था,
कोई मैंने वेंडेटा नहीं कहा ना, मैं क्लीन चिट लेके आया।
ठीक है,
आपने इस्तीफा तो नहीं दिया, सुनो, आपने इस्तीफा तो नहीं दिया उस टाइम, आपने इस्तीफा दिया, आपने इस्तीफा तो नहीं दिया, आपने उल्टा, आपने उल्टा अकाली छोड़ के आप बीजेपी में आ गए, आप अकाली दल में थे, छोड़ के बीजेपी में आ गए, और डर की वजह से आए, डर की वजह से आए ना।
हाँ तो मैं क्लीन चिट भी लेके आया, मैंने कोई रोना धोना नहीं किया ना, मैं क्लीन चिट लेके आया, मैं दिया। मैं अरे मेरी बात समझिए, जब को अच्छा सुनिए, तो मेरे ये तो मेरा ये तो मेरा अधिकार है, आप भी छोड़ के पार्टी आए हैं, मैं किस पार्टी में जाऊंगा।
आप बताओ, मैं तो फिर भी कुछ नहीं कह रहा, मैं कहता हूं नहीं यार मेरे साथी है, मेरे भाई रहे विधानसभा में, कहता हूं नहीं कहता
लेकिन आपने जो बड़ी अच्छी बात कही, मैंने आपको जवाब दिया, वाकई मेरे को भी जाना चाहिए कोर्ट में। हम लोगों को वेंडेटा पॉलिटिक्स का रोना नहीं रोना चाहिए, हमें कोर्ट कचहरियों के सामने जाके अपनी बात रखनी चाहिए और कोर्ट आपको देती है, एफआईआर करती तो होना चाहिए।
नहीं तो आपने इस्तीफा दिया, आपने इस्तीफा दिया, आपने इस्तीफा, आपने इस्तीफा नहीं दिया था ना।
यही राजेश जी मेरा कहना, राजेश जी यही मेरा कहना।
ठीक।